जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको पुत्र प्राप्ति का बहुत ही अच्छा उपाय बता रहा हूँ। इस उपाय के करने से शीघ्र ही पुत्र की मनोकामना पूरी हो जाती है। अगर आपके पास पहले से बेटियां हैं तो पुत्र प्राप्ति के लिए आप यह उपाय जरूर कर सकते हैं। माता रानी की कृपा से, भगवान कृपा से शीघ्र ही आपकी पुत्र की मनोकामना पूरी होगी। पहले से अगर आपके एक, दो, तीन पुत्रियां हैं तो आपको यह उपाय जरूर करना चाहिए। इस उपाय से शीघ्र ही पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं। पुत्र प्राप्ति के लिए यह उपाय आपको 5 दिन करना होगा। जब भी गर्भधारण का दूसरा महीना प्रारंभ होता है तब आपको पुत्र प्राप्ति के लिए यह 5 दिन का उपाय जरूर करना चाहिए। भगवान कृष्ण की कृपा से आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। गर्भधारण के बाद आपको रोज प्रतिदिन हरिवंश पुराण का श्रवण करना चाहिए। प्रतिदिन हरिवंश पुराण आप पहले महीने से और छठे महीने तक जरूर सुनें। साथ ही पुत्र प्राप्ति के लिए यह उपाय करें जो उपाय मैं आपको बता रहा हूँ। जो भी चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें। माता रानी की कृपा से पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं। जिनके भी मन में धार संशय होता है कि हमारे 2 या 3 बेटी हैं, उनको डर भी लगता है, तो पुत्र प्राप्ति के लिए आप मन में दृढ़ संकल्प रखें, हर समय भगवान के सामने अपने निवेदन करें और मन में यह विचार रखें कि इस बार हमारे पुत्र ही होगा। मन की भावना के हिसाब से, मन में जो विचार बनते हैं उस भावना के हिसाब से पहले महीने से लेकर तीसरे महीने तक विशेष ध्यान रखना चाहिए। पहले महीने से लेकर के और तीसरे महीने तक मन में यही विचार रहना चाहिए कि भगवान की कृपा से हमारे अवश्य ही पुत्र की प्राप्ति होगी। मन में डर या संशय बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और आप संतान प्राप्ति के लिए प्रयासरत हैं या पहले से कोई भी संतान नहीं है और पहली बार आपने पुत्र प्राप्ति के लिए विचार कर रहे हैं तो ये गलत है। पहली बार जो भी भगवान फल देते हैं उसे सहर्ष स्वीकार करना चाहिए। लेकिन जिनके पहले से ही कन्या है तो वह ये उपाय कर सकते हैं। जब सेकंड मंथ शुरू हो उससे एक हफ्ते बाद आपको शिवलिंग के बीज लेकर के आने हैं। शिवलिंगी के बीज ला करके घर में रख लें। इसका पाउडर बाजार में मिल जाता है और यह 5 दिन आपको प्रयोग करना है। लगातार 5 दिन इसका प्रयोग करना है। शुभ दिन में शुभ दिन से यह शुरू करें और सुबह के समय आपको इसका प्रयोग करना है। सुबह सूर्योदय से पहले आपको इसका प्रयोग करना है और सामने भगवान कृष्ण की बाल रूप की फोटो हो। जब आप ये प्रयोग कर रहे हो उस समय आपके सामने कन्या नहीं आनी चाहिए। इस चीज को आप गाय के दूध के साथ ही लें। गाय का उबला हुआ दूध नहीं लेना है, ताज़ा दूध लेना है और उसमें अगर हो सके तो थोड़ी सी केसर भी डाल दें। मैंने आपको बताया था कि माता रानी के सामने एक चीज रख करके उसे जरूर खाएं, तो वो केसर थी। अगर आपने माता के सामने केसर रखी है तब भी, अगर नहीं रखी है तो आप बाजार से केसर ले आए, थोड़ी सी केसर डाल करके, और या सादा दूध से भी आप ले सकते हैं, जैसे भी आपकी इच्छा है। यह 5 दिन करना है, 5 दिन लगातार लेना है। यह लेने के बाद में 2 घंटे तक आपको कुछ नहीं खाना है। आधा चम्मच करीबन इसका प्रयोग करना है। निश्चिंत रूप से आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी, जरूर प्रयोग करें। जय श्री कृष्ण।